Twitter और कांग्रेस के बीच की तकरार लगातार बढ़ती जा रही है। कांग्रेस सांसद rahul gandhi के Twitter account के बाद अब कांग्रेस पार्टी का Twitter अकाउंट भी लॉक हो गया है। अब कांग्रेस की तरफ से दावा है कि उनके 5000 से ज़्यादा Twitter account ब्लॉक कर दिए गए हैं, जिसमें कुछ बड़े नेताओं के अकाउंट भी शामिल हैं। इस बीच यूथ कांग्रेस के प्रमुख श्रीनिवासन ने अपने Twitter अकाउंट का नाम rahul gandhi रख लिया और उन्हीं की फोटो भी लगा दी। प्रियंका गांधी ने भी अपने Twitter अकाउंट पर rahul gandhi की फोटो लगा ली है। कांग्रेस ने Facebook पर जानकारी देते हुए लिखा कि जब हमारे नेताओं को जेलों में बंद कर दिया गया, हम तब नहीं डरे, तो अब Twitter अकाउंट बंद होने पर क्या खाक डरेंगे। हम कांग्रेस है, जनता का संदेश है, हम लड़ेंगे, लड़ते रहेंगे। कांग्रेस की ओर से कहा गया कि अगर बलात्कार पीड़ित बच्ची को न्याय दिलाने के लिए आवाज़ उठाना अपराध है तो ये अपराध हम 100 बार करेंगे। Twitter की ओर से इस एक्शन का जवाब दिया गया कि कांग्रेस नेताओं द्वारा नियमों का उल्लंघन किया गया था। किसी भी नेता ने अपना विवादित ट्वीट डिलीट नहीं किया है। Twitter के द्वारा यह एक्शन एनसीपीसीआर की शिकायत पर लिया गया है। आपको बता दें कि दिल्ली में एक 9 साल की बच्ची के साथ कथित बलात्कार फिर हत्या के मामले के बाद कांग्रेस सांसद rahul gandhi ने उनके परिवार से मुलाकात की थी। इस मुलाकात की तस्वीर rahul gandhi ने Twitter पर साझा की थी। इसी के बाद rahul gandhi का अकाउंट पहले सस्पेंड हुआ और फिर बाद में लॉक कर दिया गया।